प्रिय विद्यार्थियों, समाज कार्य, कई बार इसे हम सामाजिक कार्य भी कहते हैं। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है, बहुत ही महत्वपूर्ण अनुशासन है, जिसके अंतर्गत अभ्यास पर आधारित पेशा, अर्थात प्रैक्टिस बेस्ड प्रोफेशन है। अर्थात जब तक हमको प्रैक्टिस नहीं होगी, अभ्यास नहीं होगा, इस विषय से संबंधित विभिन्न कार्यों को हम मूर्त रूप नहीं दे पाएँगे। समाज कार्य जिसे कुछ व्यक्ति सामाजिक कार्य भी कहते हैं, अर्थात Social Work. इस Social Work का अपना एक क्षेत्र है, उसका अपना एक दायरा है, उसकी अपनी एक विशेष पहचान है, जिसके अंतर्गत मूल्य पर आधारित जो चिंतन है, बौद्धिक स्तर हमारा है, उससे संबंधित विभिन्न कार्यों का समावेश है। अर्थात हमारे भारतीय समाज में जब सामाजिक कार्य की बात करते हैं तो सामाजिक कार्य के अंतर्गत भारतीय समाज के अपने कुछ मूल्य हैं, उनके अपने कुछ सिद्धांत हैं और यहाँ पर रहने वाले लोगों की अपनी बौद्धिक सोच है, चिंतन है। उसी विषय को लेकर आज हम चर्चा करेंगे और हमारा जो आज का विषय है वह है Samajik karya padhatti ka kshetra aur sarokaar, अर्थात scope and concern of Social Work practice. अर्थात इस सामाजिक कार्य के अंतर्गत हम किन-किन बातों का अध्ययन करेंगे, यह हमारा स्कोप क्या रहेगा, विषय क्षेत्र क्या रहेगा, विषय वस्तु क्या रहेगी, इसी की चर्चा करेंगे। और इसके अंतर्गत हम सामाजिक वैयक्तिक कार्य, अर्थात जो केस स्टडीज होती हैं, वैयक्तिक अध्ययन होता है, उस वैयक्तिक अध्ययन की बात करेंगे। सामाजिक समूह कार्य की बात करेंगे, अर्थात समाज में समूह बनते हैं और समूह में रहकर व्यक्ति कार्य भी करता है, उस सामाजिक समूह कार्य की भी बात करेंगे। और साथ में सामुदायिक संगठन, कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन, क्योंकि समुदाय जिसे हम ग्रामीण या नगरीय समुदाय कहते हैं, समुदाय से व्यक्ति का एक अभिन्न संबंध है। ऐसे समुदाय में रहकर भी हमको कार्य करना है, अर्थात व्यक्तिगत स्तर पर करना है, समूह के स्तर पर करना है और सामुदायिक स्तर पर भी कार्य करना है। और फिर इस सामाजिक कार्य से संबंधित बहुत सारी रिसर्चेज हुई हैं, बहुत सारे अनुसंधान हुए हैं, जिस पर भी हम चर्चा करेंगे। और फिर समाज कल्याण, जिसे हम सोशल वेलफेयर कहते हैं। समाज में रहने वाले व्यक्तियों का किसी न किसी रूप में कल्याण होना चाहिए और कल्याण का संबंध यह है कि समाज में रहकर व्यक्ति अनेक प्रकार की समस्याओं का सामना करता है, चाहे वो बालक के रूप में हो, चाहे वो महिला के रूप में हो, चाहे वो अल्पसंख्यक के रूप में हो, चाहे वो अनुसूचित जाति जनजाति के रूप में हो, उनकी अपनी कुछ समस्याएँ हैं। उन समस्याओं के निदान के लिए कल्याण आवश्यक है और इसके लिए एक विभाग बना है जिसको समाज कल्याण विभाग कहते हैं और उससे जुड़ा हुआ जो प्रशासन है उसे समाज कल्याण प्रशासन कहते हैं। इन सब की बात आज हम करेंगे और जब इन सब से जुड़ी हुई बात को समावेश करते हैं तो सामाजिक क्रिया बहुत महत्वपूर्ण पक्ष है। जब तक सामाजिक क्रिया नहीं होगी तब तक समस्या का समाधान नहीं होगा। और सामाजिक क्रिया का तात्पर्य दो या दो से अधिक व्यक्ति आमने सामने की स्थिति में क्रिया और पुनर्क्रिया से जुड़ते हैं। यानी जब कोई व्यक्ति समस्या से जूझ रहा है तो दूसरा व्यक्ति समस्या के समाधान के लिए उसके साथ अंतरक्रिया करता है, जिसको हम इंटरेक्शन कहते हैं। और यह इंटरेक्शन जब निरंतर चलती है तो उसे हम सामाजिक प्रक्रिया कहते हैं। तो समाज में सामाजिक अंतरक्रिया, सामाजिक प्रक्रिया के बिना किसी भी समस्या का समाधान नहीं हो सकता। इन सारी बातों का समावेश आज हम इस विषय के अंतर्गत करेंगे। जब हम बात करते हैं समाज कार्य की, तो समाज कार्य विषय उपागम अर्थात अप्रोच के रूप में कुछ विशिष्ट मूल्यों, वैल्यूज, स्पेसिफिक वैल्यूज, सिद्धांतों एवं अवधारणाओं का उपयोग अपने से सेवार्थियों, यानी जिसको हम सेवा देना चाहते हैं, सेवार्थियों को सेवा प्रदान करते समय करता है, जिसमें आधारभूत मूल्य है मानव गरिमा, स्वयं सहायता, श्रम की महत्ता, बंधुत्व एवं प्रजातांत्रिक दर्शन मूल्य। जब तक इन सारी बातों का इसमें समावेश नहीं होगा तब तक हम समस्या का समाधान नहीं कर सकते। समाज कार्य के यह मूल्य दर्शन एवं अवधारणा सार्वभौमिक है। बीसवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में जब भारत में समाज कार्य का विकास एक विषय उपागम के रूप में हो रहा था, तब समाज कार्य व्यावसायिकों के द्वारा उपरोक्त मूल्यों एवं दार्शनिक प्रणालियों के द्वारा समाज के विभिन्न वर्गों के लिए कल्याणकारी कार्यक्रम प्रारंभ किए गए। यानी बीसवीं शताब्दी में जब social work as a discipline प्रारंभ हुआ, एक विषय के रूप में, एक अनुशासन के रूप में प्रारंभ हुआ, तो उसका प्रारंभिक जो रूप था वो ये था कि हमें समाज में रहने वाले लोगों की समस्याओं के कल्याण हेतु कुछ कार्य करना है और जब तक कल्याण नहीं होगा तब तक उनकी समस्याओं का निदान नहीं होगा। और इसके अंतर्गत हमको इस बात का भी ध्यान रखना है कि उस व्यक्ति की अपनी गरिमा को भी ठेस न पहुंचे।
उस व्यक्ति की उन समस्याओं को दूर करते हुए हम कई बार मानव अधिकारों की भी बात करते हैं। उन सबको ध्यान में रखते हुए, उसकी गरिमा को ध्यान में रखते हुए, मानव अधिकारों की बात को ध्यान में रखते हुए हमको सेवा देनी है। तो सेवा देने वाले व्यक्ति और जो सेवा लेने वाले व्यक्ति, इन दोनों के बीच अंतरक्रिया से ही समस्या का समाधान होता है। बीसवीं शताब्दी का पूर्वार्ध ही भारत में महात्मा गांधी के सामाजिक, राजनीतिक रूप से सक्रिय होने का काल है। अपने राजनीतिक कार्यक्रमों के क्रियान्वयन से गांधी ने कुछ रचनात्मक सामाजिक कार्यक्रमों का आयोजन किया एवं उसमें सक्रिय भागीदारी की। अपने राजनीतिक कार्यक्रमों के दौरान ही गांधी जी सामाजिक पुनर्निर्माण से संबंधित कार्यक्रमों का संचालन करते रहे। गांधी जी ने सभी सामाजिक, राजनीतिक कार्यक्रम कुछ विशिष्ट मूल्यों, दर्शन एवं सिद्धांतों पर आधारित रहे, जिनमें मानव गरिमा, समानता, स्वतंत्रता एवं आत्मनिर्भरता के मूल सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। जब हम बात करते हैं महात्मा गांधी की, तो सबसे अच्छा उदाहरण सामाजिक sarokaar का महात्मा गांधी रहे हैं। महात्मा गांधी की हमेशा ये इच्छा रहती थी कि समाज में उन लोगों को जो किसी न किसी रूप में अनेक समस्याओं से जूझ रहे हैं, अनेक प्रकार की समस्याओं का सामना कर रहे हैं, उनकी उन समस्याओं का निदान करें। और इसके लिए हम कह सकते हैं कि बीसवीं शताब्दी का जो प्रारंभिक काल था वो महात्मा गांधी के सामाजिक कार्य से जुड़ा हुआ, चाहे वो सामाजिक क्षेत्र का हो और चाहे वो राजनीतिक क्षेत्र का हो। विषय क्षेत्र जिसको हम सब्जेक्ट मैटर या स्कोप कहते हैं, हर विषय अपने विकास के दौरान अपनी एक निश्चित सीमा निर्धारित करता है, ताकि उस विषय का अध्ययन करने वाले व्यक्तियों को या विद्यार्थियों को ये पता रहे कि मुझे इस विषय के अंतर्गत किन-किन पक्षों का अध्ययन करना है। जब उसकी एक निश्चित सीमा निर्धारित होती है तो उसी को हम विषय क्षेत्र कहते हैं या सब्जेक्ट मैटर या स्कोप कहते हैं। तो जब समाज कार्य के विषय क्षेत्र की बात आती है तो सामाजिक कार्यों की चिंता उन लोगों की मदद करना है जो जरूरतमंद है, ताकि वे अपनी समस्याओं से निपटने की क्षमता स्वयं विकसित कर सकें। यह विज्ञान और कला दोनों है। सामाजिक कार्य विज्ञान इस अर्थ में विज्ञान है कि विभिन्न विषयों से लिया गया ज्ञान एक सामाजिक कार्यकर्ता के लिए ज्ञान का शरीर बनाता है और लोगों को अभ्यास के लिए अर्थात अभ्यास के लिए सैद्धांतिक आधार का उपयोग करता है। किस सिद्धांत को व्यवहार में लाना है, इसे करने की आवश्यक क्षमता को कौशल के रूप में जाना जाता है। इसलिए चयनित ज्ञान के साथ पेशेवर सामाजिक कार्य और सामाजिक कार्य मूल्यों के सेट को एक पेशेवर सेवा में बदलना है। अर्थात इसकी जब विषय क्षेत्र की बात करते हैं तो हम कई बार कहते हैं ये एक साइंस भी है और ये एक आर्ट्स भी है। साइंस इस रूप में है कि इसमें प्रैक्टिस है, इसमें एक्सपेरिमेंट है और एक्सपेरिमेंट उन लोगों के साथ है जो जरूरतमंद हैं। और कला इस रूप में कि हम उन सिद्धांतों को, उन मूल्यों को भी ध्यान में रखते हैं जिनके आधार पर हम सेवा दे रहे हैं। तो जो सेवा देने वाले लोग हैं और जो जिनको हम सेवा देनी है, इन दोनों के बीच उन सारी बातों का समावेश जो है वह उस विषय का विषय क्षेत्र है या उसका स्कोप है। एक सामाजिक कार्यकर्ता को ग्राहकों के साथ सकारात्मक संबंध स्थापित करना होता है। उसे पता होना चाहिए कि कैसे साक्षात्कार और रिपोर्ट लिखना है। उसे निदान करने में सक्षम होना चाहिए, यानी समस्या के कारण का पता लगाना चाहिए और अंत में उसे उपचार योजना तैयार करनी चाहिए। समस्या का एक आंकलन, इसके समाधान की योजना, योजना को लागू करना और परिणाम का मूल्यांकन करना सामाजिक कार्यों में शामिल चार प्रमुख कदम हैं। सामाजिक कार्यकर्ता की सेवार्थी की मदद करने में गहरी दिलचस्पी अकेले समस्या का समाधान नहीं करेगा। उसे पता होना चाहिए कि उसे अपने सेवार्थी की मदद कैसे करनी चाहिए। सामाजिक कार्यों के तरीके से लोगों की मदद करने के तरीकों को समझने में मदद करेंगे। अर्थात हमको इस बात का पूरा ज्ञान होना चाहिए कि समाज में वे कौन लोग हैं जिनकी समस्याएँ हैं। तो पहले हमको पता लगाना पड़ेगा, यानी एक प्रकार की शोध है, एक प्रकार का अनुसंधान है कि हमको पता लगाना है कि वे कौन लोग हैं जिनके सामने अनेक प्रकार की समस्याएँ हैं। फिर समस्याओं के बारे में जानकारी लेने के बाद हमारा दूसरा चरण ये होगा कि हम पता लगाएँ कि समस्या का कारण क्या है। जब तक कारण का पता नहीं लगेगा तो निदान नहीं हो सकता। इसलिए कारण जानना आवश्यक है और यह काम शोध के माध्यम से हो सकता है। जब हम कारण जान लेंगे तो उस कारणों के आधार पर हम किस प्रकार से उन समस्याओं का निदान कर सकते हैं, तो वो हमारी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो पहले हम सैद्धांतिक ज्ञान की बात करेंगे, फिर हम व्यावहारिक ज्ञान ज्ञान की बात करेंगे। इन दोनों के साथ हम चौथे कदम पर जो बात करेंगे कि जो हमने उपचार दिया है, जो समस्या के समाधान के लिए हमने कदम बढ़ाए हैं, उसका मूल्यांकन किस रूप में हो रहा है। इन चारों बातों का समावेश अगर हम समाज कार्य के अंतर्गत करते हैं तो वह समाज कार्य का विषय क्षेत्र कहलाता है। सामाजिक कार्य विधियाँ यानी कौन-कौन सी कार्य विधियाँ हो सकती हैं, उनमें हम कुछ प्रमुख विधियों की चर्चा यहाँ करेंगे। उसमें एक है सामाजिक वैयक्तिक कार्य, जिसे हम सोशल केस वर्क कहते हैं। जब हम सामाजिक वैयक्तिक कार्य की बात करते हैं तो समाज कार्य में और समाज शास्त्र में एक तकनीक है, एक पद्धति है, जिसे हम वैयक्तिक अध्ययन पद्धति कहते हैं, केस स्टडी मेथड। ये केस स्टडी मेथड एक ऐसी गुणात्मक अध्ययन पद्धति है जिसके अंतर्गत अध्ययन करने वाला व्यक्ति किसी एक व्यक्ति, किसी एक समूह, किसी एक समुदाय, किसी एक समाज का समग्र रूप से, यानी सभी पक्षों से अध्ययन करता है। और यह अध्ययन करने का जो तरीका है उसे हम वैयक्तिक अध्ययन पद्धति और कई बार हम इसको एकल अध्ययन पद्धति, केस स्टडी मेथड भी कहते हैं। तो यहाँ पर सामाजिक वैयक्तिक अध्ययन यानी वह व्यक्ति जो समाज में रहता है उसके समस्त पहलुओं का, समस्त पक्षों का अध्ययन हमको इसके अंतर्गत करना है। फिर दूसरा सामाजिक समूह कार्य। जब हम सामाजिक समूह की बात करते हैं तो मनुष्य एक ऐसा प्राणी है जो बिना समूह के रह नहीं सकता। समूह में रहना उसकी मानसिक आवश्यकता है, जिसको हम कहते हैं ग्रिगेरियस नीड। अगर एक व्यक्ति को यह कहा जाए कि शहर में या गाँव में आप अकेले को रहना है और हम सब गाँव छोड़कर जा रहे हैं, तो कोई भी व्यक्ति तैयार नहीं होगा, क्योंकि उसे पता है कि मैं अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति कैसे करूँगा। इसलिए वो समूह में रहना चाहता है और समूह में रहना ही उसकी मानसिक आवश्यकता है जो उसको एक मानसिक संतुष्टि प्रदान करती है। तो उस सामाजिक समूह के अंतर्गत भी हमको काम करना है, उस कार्य को हम सामाजिक समूह कार्य कहते हैं। फिर सामुदायिक संगठन, कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन। समुदाय का तात्पर्य होता है कि वह क्षेत्र जिसमें रहने वाले कुछ लोग हैं, उस क्षेत्र की अपनी एक निश्चित भौगोलिक सीमा है और उस क्षेत्र में रहने वाले लोगों के बीच हम की भावना है, जिसको हम कम्युनिटी फीलिंग कहते हैं। ये तीनों पक्ष अगर कहीं पर हैं तो उसे हम समुदाय कहते हैं। और मोटे तौर पर हम दो प्रकार के समुदायों की बात करते हैं, ग्रामीण समुदाय और नगरीय समुदाय। कई बार सामाजिक कार्य हमको गाँव में करना पड़ता है और कई बार हमको सामाजिक कार्य नगरों में भी करना पड़ता है। तो उन दोनों पक्षों को समावेश करते हुए हम सामुदायिक संगठन की भी बात करेंगे। और फिर सामाजिक कार्य अनुसंधान, Social Work रिसर्च, बिना रिसर्च के कोई काम हो नहीं सकता। तो ये रिसर्च किस रूप में? कि समाज में रहने वाले लोगों की आवश्यकताएँ, समाज में रहने वाले लोगों की समस्याएँ, समाज में रहने वाले लोगों की समस्याओं के कारणों के बारे में समय-समय पर शोध करना, अनुसंधान करना, ताकि हम उस निष्कर्ष तक पहुँच सकें कि कैसे इस समस्या को कम किया जा सकता है या कैसे उसे रोका जा सकता है। और फिर समाज कल्याण प्रशासन, सोशल वेलफेयर एडमिनिस्ट्रेशन।
कल्याण आवश्यक है। समाज में रहने वाले प्रत्येक व्यक्ति को गरिमा के साथ, मानव अधिकार के साथ जीने का अधिकार है। और हम कहते हैं इसके लिए हमको समय समय पर कल्याणकारी कार्यक्रमों का भी उपयोग करना पड़ता है। और इसके लिए एक संगठन बना हुआ है जिसको हम सामाजिक कल्याण प्रशासन कहते हैं, जो मनुष्य की आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर उनके कल्याण के लिए कुछ कार्यक्रमों का क्रियान्वयन करता है और उन क्रियान्वयन को करने में समाज कार्य के जो विशेषज्ञ हैं, पेशेवर लोग हैं, वो अपनी सेवाएँ देते हैं और उसके साथ सामाजिक क्रियाएँ। क्रिया क्रिया के दो पक्ष हैं, एक क्रिया करने वाला और दूसरा क्रिया के साथ जुड़ने वाला व्यक्ति। इन दोनों के साथ जो अंतरक्रिया होगी तभी ये सारे कार्य होंगे, चाहे वो एकल अध्ययन हो, चाहे वो सामुदायिक कार्य हो, चाहे वो कल्याण का हो और चाहे वो समूह की बात है, उन सब में अंतरक्रिया या सामाजिक क्रिया का होना आवश्यक है। जब सामाजिक कार्य या सोशल केस वर्क की बात करते हैं तो व्यक्ति समाज कार्य एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें मनोसामाजिक समस्या के पीड़ित एक व्यक्ति का मनोसामाजिक अध्ययन, निदानात्मक तथा परामर्श, मनोपचार, पर्यावरण में परिवर्तन एवं सेवाओं के प्रावधान के माध्यम से उपचार करते हुए समस्या का समाधान कर सेवार्थी का उसके पर्यावरण के साथ सर्वोत्तम संभव समायोजन कराने का प्रयास किया जाता है, जिससे वह सामाजिक क्रिया में प्रभावपूर्ण ढंग से सम्मिलित हो सके और व्यक्तिगत स्तर पर सुख एवं शांति का अनुभव कर सके। वैयक्तिक समाज कार्य द्वारा एक समय में केवल एक व्यक्ति की सहायता की जाती है तथा वही सेवा कार्य का केंद्र बिंदु होता है। जब हम कहते हैं केस स्टडी, तो केस स्टडी को एक व्यक्ति, अब वो एक व्यक्ति कौन है जिसकी अपनी कुछ समस्याएँ हैं, जिसको आवश्यकता है समस्या के निदान के लिए, समस्या के उपचार के लिए। इसके लिए हम किसी एक व्यक्ति को जब चुनते हैं अध्ययन के लिए, समस्या के उपचार के लिए, तो उसे हम सामाजिक वैयक्तिक कार्य कहते हैं। इस विधि से व्यक्ति की आंतरिक एवं बाह्य क्षमताओं का ज्ञान होता है। कार्यकर्ता सेवार्थी की इस प्रकार से सहायता करता है जिससे वह अपनी क्षमताओं के अनुसार विकास कर बाह्य जगत से समायोजन स्थापित कर सके। अतः वैयक्तिक समाज कार्य एक ऐसी प्रक्रिया है जो व्यक्तित्व और सामाजिक परिस्थितियाँ में समायोजन स्थापित करने का प्रयास करती है। वह वैयक्तिक समाज कार्य में सेवार्थी केवल एक समस्याग्रस्त व्यक्ति होता है। मैरी रिचमंड कहते हैं कि वैयक्तिक समाज कार्य विभिन्न व्यक्तियों के साथ सहयोग करते हुए उनकी अपनी तथा समाज की एक साथ भलाई प्राप्त करने हेतु उनके साथ विभिन्न प्रकार के कार्यों को करने की एक कला है। यानी एक व्यक्ति कई बार समस्या के कारण न तो समाज के साथ, न समूह के साथ किसी प्रकार की अंतरक्रिया या समायोजन नहीं कर पाता। इसलिए उस व्यक्ति की वो मानसिक स्थिति को समझना है, उसकी वो सामाजिक और भौगोलिक परिस्थिति को समझना है और समझने के बाद उसको उस तरह का उपचार देना है जिससे कि उसकी मानसिक स्थिति समाज के साथ समायोजित कर सके। यह कार्य जो है एक अपने आप में कला है और जब तक हम इसमें विशेषज्ञता हासिल नहीं कर पाएँगे तब तक काम सुचारू रूप से नहीं हो पाएगा। इसके साथ दूसरा सामाजिक समूह कार्य। समाज में सामाजिक समूह का एक महत्वपूर्ण स्थान है और मनुष्य समूह में रहने वाला प्राणी भी है, क्योंकि समूह मनुष्य की अनेक आवश्यकताओं की पूर्ति करता है तथा एक प्रकार की मानसिक संतुष्टि भी मनुष्य को समूह रहने पर प्राप्त होती है। इसलिए बॉटोमोर कहते हैं कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी ही नहीं बल्कि समूह में रहने वाला प्राणी भी है। मनुष्य का जीवन वास्तव में सामूहिक जीवन है। सभ्यता के आरंभ से ही व्यक्ति किसी न किसी प्रकार के समूह में रहता आया है। मानव जीवन में सामाजिक समूह का महत्व इस तथ्य से समझा जा सकता है कि यद्यपि सभी प्रकार के समूह अपने सदस्यों के व्यवहारों पर अंकुश रखते हैं, फिर भी व्यक्ति समूह के बाहर रहकर जीवन यापन नहीं कर सकता। इसका कारण है कि कोई भी व्यक्ति आज के जटिल समाज में कुछ समूहों का सदस्य बने बिना अपनी विभिन्न आवश्यकताओं को पूरा करने के साथ ही साथ उसके व्यक्तित्व के विकास संबंधी समाजीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। यही कारण है कि सामाजिक समूह को सामाजिक नियंत्रण का एक प्रमुख साधन माना जाता है। यानी मनुष्य समूह में रहने वाला प्राणी है और जब वो समूह में रहता है तो उसकी भी कुछ समस्याएँ हैं। जैसे हम कहते हैं अनुसूचित जाति एक सामाजिक समूह है, अनुसूचित जनजाति एक सामाजिक समूह है, महिला अपना एक समुदाय और समूह बनाते हैं, इनकी अपनी समस्याएँ हैं और इन समस्याओं को समझने के लिए हमको समूह में जाना पड़ेगा। पहले तो व्यक्तिगत स्तर पर और फिर उसके बाद समूह के स्तर पर हम रहेंगे और उन समस्याओं को समझेंगे और समझने के साथ उसका निदान करने के लिए कुछ उपचारात्मक प्रयास भी करेंगे। समाज कार्य के विषय के अंतर्गत समूह के साथ समाज कार्य भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसका तात्पर्य यह है कि सामूहिक कार्य के लिए विशेष ज्ञान की आवश्यकता होती है। कार्यकर्ता को जब तक समूह की विशेषताओं, उनकी दशाओं, मनोवृत्तियों आदि का ज्ञान नहीं होगा तब तक वह कार्य नहीं कर सकता। उसको व्यक्ति के व्यवहार का ज्ञान तथा समूह के व्यवहार का ज्ञान दोनों का होना आवश्यक है। कार्यकर्ता में वैज्ञानिक ज्ञान होता है, उसे कार्य कारण अंतर संबंध का ज्ञान होता है, उससे समझ होती है जिससे वो भिन्न भिन्न स्थितियों तथा समूह के साथ कार्य करने में समर्थ होता है। यानी समूह में जब रहेगा तो समूह में रहने वाले व्यक्ति और सामूहिक पर्यावरण, इन दोनों के बीच जो कार्य कारण, जिसको हम कहते हैं कॉजल इंटर रिलेशनशिप, घटना है तो कारण है, कारण है तो घटना, यानी समस्या है तो कारण है और कारण है तो समस्या है, इन दोनों के बीच संबंध का ज्ञान अगर हमको नहीं होगा तो हम समूह में रहकर कार्य नहीं कर सकते। समूह के साथ समाज कार्य की अपनी विशिष्ट निपुणताएँ हैं जिनको सामूहिक कार्यकर्ता अपने व्यवहार में लाता है। वह सामूहिक स्थिति का विश्लेषण करने में पारंगत होता है, वह समूह के साथ भाग लेने में निपुण होता है, अपनी भूमिका की व्याख्या तथा उसकी आवश्यकताओं को समयानुसार निश्चित करने में समर्थ होता है। उसमें इस बात की निपुणता होती है कि वह प्रत्येक नई स्थिति का निष्पक्ष होकर अध्ययन कर सके। समूह की सकारात्मकता तथा नकारात्मकता भावनाओं को समझकर ही कार्यक्रम संपन्न करता है। इससे संस्था तथा समुदाय के स्रोतों को उपयोग में लेने की निपुणता होती है। यानी समुदाय में समूह और समूह में व्यक्ति और उन व्यक्तियों की समस्याओं, इन सब के बारे में ज्ञान प्राप्त करके ही समस्याओं का निदान या उपचार कर सकता है। उसके बाद तीसरा जो संगठन है वो है सामुदायिक संगठन। पहले व्यक्तिगत स्तर पर, फिर समूह के स्तर पर, अब समुदाय के स्तर पर भी उसको कार्य करना है, जो उसका अपना विषय क्षेत्र है। और जब समुदाय या सामुदायिक संगठन समाज कार्य अभ्यास की पद्धति के रूप में समुदाय व्यवस्थाएँ और इसकी आवश्यकताएँ, समस्या, मुद्दे तथा विचार केंद्र बिंदु प्रदान करता है। समुदाय समाज में मध्यस्थता के अनेक स्तरों में से एक है। व्यक्तियों तथा परिवारों के साथ निजी तथा अंतर्निजी मध्यस्थताएँ हैं। बृहत्तर समाज में जनजात जननीति को प्रभावित करने के लिए सूक्ष्म स्तरीय प्रयास होते हैं। और जब हम समुदाय की बात करते हैं तो समुदाय में तीन तत्व होते हैं। जनसंख्या होती है, निश्चित भौगोलिक क्षेत्र होता है और हम की भावना होती है। उसमें गाँव और नगर, उसके बाद तो अब महानगर और कस्बा और जनजातीय समुदाय वगैरह बहुत सारे हो गए हैं। तो इनकी अपनी समस्याएँ, जैसे गाँव की अपनी समस्याएँ हैं तो नगर की अपनी समस्याएँ हैं, महानगरों की अपनी समस्याएँ हैं। तो जब हम समुदाय में रहेंगे तो उस समुदाय की भौगोलिक परिस्थितियों के बीच रहने वाले लोगों की जो समस्याएँ हैं उसको समझकर उसके लिए प्रयास करना है, निदान के लिए काम करना है, उपचारात्मक प्रयास करना है, उसे हम सामुदायिक संगठन कहते हैं। समुदाय शब्द लैटिन भाषा के कोम और म्यूनिस शब्दों से बना है। कोम का अर्थ है टुगेदर अर्थात एक साथ, तथा म्यूनिस का अर्थ है सर्वाइंग अर्थात सेवा करना। इस प्रकार समुदाय का अर्थ एक साथ मिलकर सेवा करना, एक साथ मिलकर सेवा करने की प्रवृत्ति का विकास एक निश्चित भूभाग में रहने से संबंधित होने लगता है। अनेक विद्वानों ने अपनी अपनी तरह से समुदाय को स्पष्ट करने का प्रयास किया है। मैकाइवर ने अपनी पुस्तक सोसाइटी में वो कहते हैं समुदाय सामाजिक जीवन के उस क्षेत्र को कहते हैं जिसे सामाजिक संबंधता तथा सामंजस्य की कुछ मात्रा द्वारा पहचाना जा सके। बोगार्डस कहते हैं, समुदाय एक सामाजिक समूह है जिसमें हम की भावना कुछ मात्रा में हो जो एक निश्चित क्षेत्र में रहता हो। इसी प्रकार किंग्सले डेविस ने भी समुदाय को स्पष्ट करते हुए कहा, समुदाय लघुत्तम प्रादेशिक समूह है जो सामाजिक जीवन के सभी पक्षों को आलिंगन करता है। इस प्रकार उपर्युक्त विद्वानों द्वारा दी गई परिभाषाओं से स्पष्ट होता है कि समुदाय एक ऐसे क्षेत्र का नाम है जहाँ के मानव प्राणियों के कार्य, व्यवसाय, संस्कृति एवं सभ्यता में समानता के साथ साथ उनमें आपसी जिम्मेदारियों को महसूस करने तथा वहन करने की सामूहिक चिंता होती है। इस आधार पर समुदाय ने के निम्नलिखित विशेषताओं को हम स्पष्ट कर सकते हैं। निश्चित भूभाग, व्यक्तियों का समूह, सामुदायिक भावना, सर्वमान्य नियम, स्वतः उत्पत्ति, विशिष्ट नाम, स्थायित्व और समानता। जब हम बात करते हैं समुदाय की तो समुदाय में तो मोटे तौर पर तीन अंग होते हैं, व्यक्ति होते हैं, हम की भावना होती है और भौगोलिक क्षेत्र होता है। उनके बीच रहने वाले लोगों की समस्याओं को समझना भी समाज कार्य का अपना विषय क्षेत्र है। उसके बाद सामुदायिक संगठन। सामान्य बोलचाल की भाषा में सामुदायिक संगठन का किसी निश्चित क्षेत्र या भूभाग के व्यक्तियों की विभिन्न आवश्यकताओं एवं उस भूभाग में उपलब्ध आंतरिक एवं बाह्य विभिन्न साधनों के बीच समुचित एवं प्रभावपूर्ण संबंध स्थापित करते हुए व्यक्तियों में अपनी समस्याओं एवं कठिनाइयों का अध्ययन करने तथा उपलब्ध साधनों से समस्या समाधान करने की योग्यता का विकास करना। सामुदायिक संगठन सामाजिक कार्य का एक और तरीका है। समूह से बना होने के कारण समुदाय का मतलब रिश्तों की एक सामाजिक और संगठित व्यवस्था है, लेकिन वास्तव में कोई भी समुदाय पूरी तरह से संगठित नहीं है। वहाँ भी अलग अलग प्रकार के समूह होते हैं, लेकिन समुदाय में रहने वालों की अपनी कुछ विशेष कठिनाइयाँ होती हैं, समस्याएँ। जैसे हम राजस्थान में जहाँ डेजर्ट है वहाँ पर अपनी समस्याएँ, तो पहाड़ी इलाके में रहने वालों की अपनी समस्याएँ हैं, तो जंगल में रहने वालों की अपनी समस्याएँ, उन समस्याओं को समझना है, उनकी भौगोलिक परिस्थिति को समझना है और लोगों के उनके बीच किस प्रकार से सामंजस्यता करने में कठिनाइयाँ आ रही उनको समझकर उसका निदान करना ही सामुदायिक संगठन है। सामुदायिक संगठन एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा एक समुदाय में रिश्तों को बेहतर बनाने का एक व्यवस्थित प्रयास किया जाता है। समस्याओं की पहचान करना, सामुदायिक समस्याओं को हल करने के लिए संसाधनों का पता लगाना, सामाजिक संबंधों को विकसित करना और समुदाय के उद्देश्यों को महसूस करने के लिए आवश्यक कार्यक्रम सभी सामुदायिक संगठन में शामिल हैं। इस तरह समुदाय आत्मनिर्भर बन सकता है और अपने सदस्यों के बीच एक सहकारी रवैया विकसित कर सकता है। तो समुदाय में रहने वाले लोगों की भी समस्याएँ हैं, समूह में रहने वालों की भी समस्याएँ हैं और व्यक्तिगत स्तर पर ही समस्याएँ हैं। इन सब का निदान करना ही मूल विषय क्षेत्र है। इसके साथ हमको अनुसंधान भी करना पड़ेगा। इसलिए जो अगला कदम होगा वो सामाजिक कार्य अनुसंधान, Social Work रिसर्च, यानी हमको सामाजिक कार्य के अंतर्गत समय समय पर शोध करनी है, कार्य कारण संबंधों का पता लगाना है, उन मूल्यों और सिद्धांतों से अपने को अवगत कराना है ताकि हम समस्या का बेहतर तरीके से नियोजन कर सकें, निदान कर सकें। प्राचीन समय में मनुष्य के पास ज्ञान का अभाव था, लेकिन उसकी जिज्ञासु प्रवृत्ति के कारण आज वो अपने चारों ओर की घटनाओं को देखने और समझने की चेष्टा करता था। ज्ञान का अभाव इन घटनाओं को समझने में उसके समक्ष बाधा उत्पन्न करता था। अतः वह सभी घटनाओं को प्रकृति से संचालित समझकर संतुष्ट हो जाता था। परंतु धीरे धीरे मनुष्य की सोचने, समझने की शक्ति में परिवर्तन हुआ। आज मानव किसी घटना को देखता है तो उसे देवीय चमत्कार मानकर संतुष्ट नहीं होता, बल्कि वह उन घटनाओं के पीछे क्या कारण है उसे जानने का प्रयास करता है और जब वह प्रयास क्रमबद्ध हो जाए तो उसे अनुसंधान या शोध कहते हैं। इन्हें समय समय पर शोध करनी पड़ेगी, कोई भी घटना बिना कारण के नहीं हो सकती। जब घटना है तो कारण है और कारण है तो घटना है, इन दोनों के बीच जो संबंध है उसको हम कार्य कारण अंतर संबंध कहते हैं। इसी की जाँच करना है, यही सामाजिक शोध कहलाती है। मानव समाज की संरचना अत्यंत ही जटिल है। इस जटिल संरचना को समझने के लिए मानव हमेशा प्रयत्नशील रहा है। किसी घटना के घटित होने के पीछे कारणों एवं परिणामों की खोज के प्रयास ही अनुसंधान है। जब इस प्रकार के प्रयास या अनुसंधान सामाजिक क्षेत्र में किए जाते हैं तो उसे सामाजिक अनुसंधान कहा जाता है। समाज में विभिन्न समस्याएँ, घटनाएँ विकसित होती हैं तो उन समस्याओं व घटनाओं के कारण को ढूंढना ही सामाजिक अनुसंधान है। सामाजिक अनुसंधान की परिभाषा देते हुए पीवी यंग ने कहा है कि किसी घटना के बारे में नए तथ्यों का पता लगाना या पुराने तथ्यों की पुनर्परीक्षा करना तथा कार्य कारण अंतर संबंधों का पता लगाना तथा उसकी व्याख्या करना ही सामाजिक अनुसंधान है। इसलिए सामाजिक कार्यकर्ता या पेशेवर सामाजिक कार्यकर्ता को समय समय पर अनुसंधान भी करना होता है। बिना अनुसंधान किए हम उन समस्याओं के कारणों को न तो जान पाएँगे और न ही उन समस्याओं के निदान के लिए कोई सुझाव दे पाएँगे। इसलिए अनुसंधान भी महत्वपूर्ण अंग है सामाजिक कार्य के विषय क्षेत्र का। इसके साथ जो नेक्स्ट पार्ट जो महत्वपूर्ण है वो है समाज कल्याण प्रशासन, सोशल वेलफेयर।
समाज कल्याण प्रशासन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से निजी और सार्वजनिक दोनों तरह के सामाजिक कार्य सेवाएँ आयोजित और प्रशासित की जाती है। कार्यक्रम विकसित करना, संसाधन जुटाना, चयन और कर्मियों की भर्ती, उचित संगठन, समन्वय, कुशल और सहानुभूतिपूर्ण नेतृत्व प्रदान करना, कर्मचारियों का मार्गदर्शन और पर्यवेक्षण कार्यक्रमों और मूल्यांकन के विश्लेषण, वित्त पोषण तथा बजट के साथ काम करना कुछ कार्य है प्रशासन में एक सामाजिक कार्यकर्ता। अर्थात समाज कल्याण का अपना एक पूरा प्रशासनिक ढांचा है। उस ढांचे में रहने वाले लोग समय समय पर समाज के अंतर्गत, समुदाय के अंतर्गत, समुदाय समूह के अंतर्गत समस्याओं को समझने का प्रयास करते हैं और समझने के साथ साथ उन समस्याओं के समाधान के लिए कौन से कल्याणकारी कार्यक्रम महत्वपूर्ण हो सकते हैं उसका विकास करते हैं और विकास करने के पश्चात उसका सही तरीके से क्रियान्वयन हो सके, यानी आम लोगों तक वो पहुँच सके और आम लोगों का कल्याण हो सके, इसके लिए एक संगठन है जिसको हम समाज कल्याण प्रशासन कहते हैं। जैसे हम आज कहते हैं बच्चियों को पढ़ाना आवश्यक है, इसके लिए कार्यक्रम है और वह कार्यक्रम इसलिए भारत में प्रारंभ किया गया क्योंकि हमारे यहाँ बच्चों को और विशेष रूप से बालिकाओं को पढ़ाने से रोका जाता रहा, इसलिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसा एक कार्यक्रम है। इसी तरह से जनधन योजना, ऐसे कुछ कार्यक्रम हैं जो विशेष परिस्थितियों को ध्यान में रखकर समाज के लोगों के कल्याण हेतु प्रारंभ किए गए, इसलिए इसका भी अध्ययन हम समाज कार्य के अंतर्गत कर सकते हैं। इसके साथ सामाजिक क्रिया, बिना सामाजिक क्रिया के तो कोई भी कार्य संभव नहीं है। समाज में व्यक्ति निरंतर क्रियाएँ करता रहता है क्योंकि वह आवश्यकताओं का गुलाम है। जब उसकी एक आवश्यकता पूरी होती है तो दूसरी खड़ी हो जाती है और दूसरी की पूर्ति के लिए उसे दूसरे व्यक्तियों से संपर्क स्थापित करना पड़ेगा, इसलिए वो सामाजिक क्रिया निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। सामाजिक कार्यवाही का उद्देश्य सामाजिक प्रगति सुनिश्चित करने के लिए वांछनीय परिवर्तन लाना है, यानी हम चाहते हैं डिजायर्ड चेंज। सामाजिक समस्याओं के बारे में जागरूकता पैदा करना, संसाधनों को जुटाना, लोगों के विभिन्न वर्गों को अवांछनीय प्रथाओं के खिलाफ अपनी आवाज उठाने के लिए प्रोत्साहित करना और कानून बनाने के लिए दबाव बनाना भी सामाजिक कार्यवाही की पद्धति का उपयोग करते हुए सामाजिक कार्यकर्ताओं की कुछ गतिविधियाँ हैं। यह मुख्य रूप से व्यक्तिगत और समूह की पहल और स्वयं सहायता गतिविधियों के माध्यम से सामुदायिक आवश्यकताओं और समाधानों के बीच एक उचित संतुलन प्राप्त करना चाहता है। यानी समुदाय में रहने वाले लोगों को समझाना कि वे अपनी उन समस्याओं के लिए आवाज़ उठाएँ।
और जब तक आवाज़ नहीं उठाएँगे, तब तक कल्याणकारी कोई कार्यक्रम हो नहीं सकता। जैसे हम अगर याद करें तो राजा राममोहन राय के समय की बात, उस समय विधवा पुनर्विवाह पर रोक थी, सती प्रथा का प्रचलन था और प्रत्येक स्त्री को अपने पति की मृत्यु के साथ ही जलने के लिए विवश किया जाता था। उस समय उन्होंने महसूस किया, समाज के लोगों में जागरूकता और चेतना का प्रसार किया, उसका परिणाम आंदोलन हुआ और आंदोलन के परिणाम स्वरूप कानून बना जो कल्याण के लिए था और वो कानून था सती प्रथा निरोधक अधिनियम अठारह इस तरह, इसी तरह के समय समय पर जो समस्याओं का सामना करते हुए समाज के या समुदाय के लोग हैं, उनको प्रेरित करना ताकि वो अपनी आवाज़ उठाएँ और आवाज़ उठाकर उनके कल्याण के लिए प्रशासन, चाहे वो निजी क्षेत्र का हो, चाहे वो सरकारी क्षेत्र का हो, वे कदम उठाकर उनकी समस्याओं का निदान कर सकें। तो जो हम बात सामाजिक कार्य के विषय क्षेत्र की करते हैं, उन सारे में व्यक्ति, समूह, समुदाय, कल्याण, क्रिया, ये सब का समावेश करते हैं। हम कह सकते हैं कि समाज कार्य का दर्शन है, उसकी जो फिलोसॉफी है, उसकी जो बेसिक सोच है, कुछ विशिष्ट मूल्यों पर आधारित है, जिसमें मानव अधिकार, प्रजातांत्रिक अधिकार है, सबको बराबर का अधिकार मिले, राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक स्वतंत्रता एवं भाईचारा सम्मिलित है। समाज कार्य दर्शन में मूल्यों का अत्यंत महत्वपूर्ण हिस्सा, नहीं हमारे मूल्यों का हास्य नहीं होना चाहिए, मूल्यों को ध्यान में रखकर और मानव अधिकार का हनन नहीं होना चाहिए, मानव अधिकार को ध्यान में रखते हुए और सब लोगों के लिए, यानी किसी खास व्यक्तियों के लिए नहीं, प्रजातांत्रिक तरीके से उनकी समस्याओं का निदान अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। इस क्योंकि मूल्य न केवल समाज में व्यवस्था बनाए रखते हैं, बल्कि व्यक्ति के व्यवहारों को नियमित करते हैं, जिससे समाज में नियंत्रण की स्थिति बनी रहती है। हालाँकि मनुष्य एक स्वच्छंद रहने वाला प्राणी है, यदि हम उसे स्वच्छंद और स्वतंत्र छोड़ दें तो वो अपने हितों की पूर्ति के लिए एक दूसरे के मार्ग में रुकावट उत्पन्न करेंगे, जिससे समाज कुश्ती का अखाड़ा बन जाएगा। इसलिए समाज में मूल्य आवश्यक है। मूल्य एक सामाजिक लक्ष्य भी होते हैं, जिन्हें व्यक्ति समाजीकरण की प्रक्रिया के माध्यम से आंतरिकृत करता है। इस प्रकार मूल्य समाज कार्य को व्यावसायिक स्वरूप को प्रदान करता है। इन्हीं उद्देश्यों की पूर्ति के लिए समाज कार्य अध्ययन क्षेत्र में इन सभी बिंदुओं का समावेश, यानी हमको मूल्य ध्यान में रखना है समाज के अपने, जैसे हमारे भारत के अपने मूल्य हैं तो अमेरिका की बात करें उनके अपने मूल्य हैं, उन मूल्यों को ध्यान में रखकर हमें उस प्रकार के कार्यक्रम, उस प्रकार से सामाजिक क्रिया को प्रेरित करना है लोगों के साथ, जिससे कि वो अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकें और उनका कल्याण हो सके। यही सारी विषय जो बिंदु हैं, ये हमारे समाज कार्य का विषय क्षेत्र है और उससे जुड़े व्यक्ति इन सबसे जुड़कर जो सेवाएँ देते हैं उसे हम sarokaar कहते हैं।